हेलो स्टूडेंट्स, जय श्री स्वामीनारायण। दिवाली ब्रेक के बाद आपकी पढ़ाई अब अच्छी तरह से चल रही होगी। इस आशा के साथ आज हम Sanskrit में सुंदर सा एक अच्छा सा पाठ पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है पुष्प उत्सव, यानी कि फूलों का उत्सव। या इस पाठ के साथ साथ हम सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किस तरह से होता है वो भी हम सीखेंगे। और साथ साथ में जो ये पुष्प उत्सव हो रहा है जहाँ पे, यानी कि दिल्ली में जहाँ हो रहा है, उसका आनंद भी हम लेंगे। इस उत्सव में फूलों से बना हुआ ये सुंदर सा जो व्यंजनम यानी कि पंखा बना है, जो हम चित्र में देख सकते हैं, वो एक आकर्षण का रूप बना है। सभी लोग ये फूलों से सुंदर बना हुआ ये जो व्यंजनम है उसको देखने आते हैं और बड़े आनंद से ये फूलों का उत्सव भी मानते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का पाठ पुष्प उत्सव यानी कि फूलों का उत्सव। इस पाठ में हम साथ साथ में सप्तमी विभक्ति यानी कि अधिकरण विभक्ति, जिसमें हम इंग्लिश व्याकरण में देखें तो इन और ऑन का जहाँ पे प्रयोग होता है, इस तरह से Sanskrit में इन और ऑन का प्रयोग करने के लिए सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे कि इन द क्लासरूम, क्लासरूम के अंदर, ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर, यानी कि कोई आधार बताना हो, कोई चीज़ का आधार यहाँ पे, या फिर कोई चौकस स्थान या उसका जहाँ पे रहने का स्थान है, जो आधार है, वो बताने के लिए सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो हम पाठ के साथ साथ यह सप्तमी विभक्ति भी सीखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं पुष्प उत्सव एकादशः पाठः। उत्सव प्रियः भारत देशः। भारत देश उत्सव प्रिय है। अत्र कुत्रचित् सस्योत्सवः भवति, कुत्रचित् पशुत्सवः भवति, कुत्रचित् धार्मिकोत्सवः भवति, कुत्रचित् च यानोत्सवः। अत्र कुत्रचित् सस्योत्सवः, सस्योत्सवः यानी कि फसलों का उत्सव। नई जब खेतों में फसल उगती है तो उसका भी हम उत्सव मनाते हैं। अत्र यानी कि भारत देश में, भारत देश में कहीं पे फसलों का उत्सव होता है। कुत्रचित् पशुत्सवः भवति, कहीं पे पशुओं का उत्सव होता है। कुत्रचित् धार्मिक उत्सवः, कहीं पे धार्मिक उत्सव भी होता है। भवति कुत्रचित् च यान उत्सवः, कहीं पे यान उत्सवः यानी कि वाहनों का, गाड़ियों का भी उत्सव होता है। एतेषु एव अस्ति अन्यतमः पुष्पोत्सवः इति। एतेषु यानी कि इस तरह अनेकों उत्सवों में से एक पुष्प उत्सव यह भी है। अयं फूल वालों की सैर इति नाम्ना प्रसिद्धः अस्ति। यह फूल वालों की सैर इस नाम से प्रसिद्ध है। हमारे भारत देश में भिन्न भिन्न जगह, भिन्न भिन्न लोग, भिन्न भिन्न धर्म के लोग, भिन्न भिन्न जाति के लोग रहते हैं और वो हर मौसम, हर ऋतु की भिन्नता के साथ साथ अलग अलग जगह उत्सव मनाए जाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे भी एक पुष्प उत्सव की बात हो रही है, जिसे हम फूलों वालों की सैर नाम से प्रसिद्धि है, वो हम जानते हैं। देहल्याः मेहरौली क्षेत्रे अक्टोबर् मासे अस्य आयोजनं भवति। देहल्याः यानी कि दिल्ली शहर में, मेहरौली क्षेत्र, मेहरौली क्षेत्र में अक्टूबर मास में, अक्टूबर के महीने में अस्य यानी कि यह आयोजन होता है। यह जो पुष्प उत्सव है वो दिल्ली शहर में मेहरौली क्षेत्र में अक्टूबर महीने में होता है। अस्मिन् अवसरे तत्र बहुविधानि पुष्पाणि दृश्यन्ते। ये ये जो त्यौहार है, ये जो अवसर है, उसमें बहुविधानि, बहुत से अलग अलग पुष्पाणि दृश्यन्ते, अलग अलग भिन्न भिन्न रूप के पुष्प दिखाई देते हैं। परम प्रमुखम आकर्षणं तु अस्ति पुष्पनिर्मितानि व्यञ्जनानि। परम लेकिन श्रेष्ठ आकर्षण, प्रमुख आकर्षण जो है वो पुष्प निर्मितानि व्यंजनानि यानी कि फूलों से बना हुआ व्यंजनानि यानी कि पंखा, जो हम चित्र में यहाँ पे देख रहे हैं। जनाः एतानि पुष्पव्यञ्जनानि योगमाया मंदिरे बख्तियार काकी इत्यस्य समाधिस्थले च अर्पयन्ति। जनाः यानी कि लोग, एतानि यानी कि यह पुष्प व्यंजनानि फूलों का पंखा, योग माया मंदिरे यहाँ पे योग माया मंदिरे, योग माया मंदिर में यानी कि सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। बख्तियार काकी योग माया मंदिर में बख्तियार काकी इत्यस्य यह नाम की समाधि स्थले च अर्पयन्ति, समाधि स्थल में ये अर्पण करते हैं। ये जो फूलों से बना हुआ पंखा है वो जो योग माया मंदिर के अंदर बख्तियार काकी का समाधि स्थल है वहाँ पे अर्पण करते हैं।
केचन पाटल पुष्पे है, केचन यानी कि कोई, यानी कि थोड़े से पाटल पुष्पे है यानी कि गुलाब के फूलों से निर्मितानि बनाए हुए हैं। यहाँ पे कहीं पे गुलाब के फूलों से बना हुआ है। केचन कर्णिकार पुष्पे है, कनेर के फूलों से भी बनाया हुआ है। अन्ये जपाकुसुमे, जपाकुसुमे यानी कि गुड़हल के फूलों से, कहीं पे गुलाब के फूलों है, कहीं पे कनेर के फूल तो कहीं पे गुड़हल के फूलों से यह बनाया गया है। अपरे मल्लिका पुष्पे है, ऊपर की ओर जो ऊपर की तरफ है वहाँ पे मल्लिका पुष्प है यानी कि चमेली के फूलों से। इतरे च गेंदा पुष्प है, गेंदा गेंद का फूल जो और दूसरी जगह ऊपर की जगह ऊपर की साइड है, यहाँ पे चमेली के फूल और उसके बाद गेंदा पुष्प यानी कि गेंदे के फूल से निर्मितानि व्यंजनानि नयति बनाया हुआ ये पंखा नयंती यानी कि ले जा रहे हैं। ये जो पंखा जो है वो योगमाया मंदिर के अंदर बख्तियार काकी के समाधि स्थल को लोग अर्पण करते हैं। तो जब ये पंखा अर्पण करते हैं वो पंखा किससे बना हुआ है? तो पाटल पुष्प है यानी कि गुलाब के फूल, कर्णिकार पुष्प है यानी कि कनेर के फूल, जपा कुसुमे मतलब कि गुड़हल के फूल, मल्लिका पुष्पे यानी कि चमेली के फूल, गेंदा पुष्पे यानी कि गेंदे के फूल, निर्मतानि व्यंजनानि नयंती ये सभी फूलों से वो बनाते हैं पंखा और फिर वहाँ पे ले जाते हैं। अयम उत्सवः दिवसत्रयं यावत् प्रचलति। यह जो उत्सव है ये दिवसत्रय यानी कि तीन दिनों का, तीन दिनों तक चलता है। एतेषु दिवसेषु पतंगानां, दिवसेषु यानी कि दिनों में, यहाँ पे भी सप्तमी विभक्ति है। एतेषु यहाँ पे दिन में पतंगानाम उड्डयनम पतंगों का उड़ाने का, विविधाः क्रीडाः विविध खेल यानी कि क्रीडाः, मल्लयुद्धम च अपि प्रचलति और मल्लयुद्ध भी प्रचलित है। यह जो पुष्प उत्सव होता है वो तीन दिन का होता है, जिसमें दिन के अंदर यानी कि दिनों में वो पतंग उड़ाने का, विविध खेलों का और उसके साथ साथ मल्ल युद्ध का भी जो खेल होता है वो प्रचलित रहता है। विगतेभ्यः द्विशतवर्षेभ्यः पुष्प उत्सव जनान आनंदयति। विगत से भ्यः यानी कि पता चल रहा है कि द्विशत वर्षेभ्यः, द्वि यानी कि दो, सत यानी कि सौ, यानी कि दो सौ सालों तक पुष्प उत्सव जनान आनंदयति, पुष्प का उत्सव लोग आनंद मनाते हैं। पता चल रहा है, पता चला है कि ये जो पुष्प उत्सव है वो 200 साल तक तक लोग अभी भी आनंद मना रहे हैं। मध्य इयं परंपरा स्थगिता आसीत्। बीच में यह परंपरा स्थगित हो गई थी, यानी कि रुक गई थी। परम स्वतंत्रता प्राप्तेः पश्चात इयं मनोहारिणी परंपरा पुनः सरंभ आरब्धा। परम यानी कि लेकिन स्वतंत्रता प्राप्त है, स्वतंत्रता की प्राप्ति के बाद पश्चात यानी कि बाद, इयम यानी कि यह मनोहारिणी मनोहर परंपरा पुनः यानी कि फिर से शुरू हुई। लेकिन बीच में ये जो परंपरा रुक गई थी, लेकिन स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद यह सुंदर परंपरा फिर से शुरू हुई। पुष्प उत्सव अद्यापि स उल्लासम स उत्साहम च प्रचलति। पुष्प उत्सव अद्य अपि यानी कि आज भी यह पुष्प उत्सव है जो आज भी उल्लास और उत्साह के साथ प्रचलित है, यानी कि सभी लोग इस उत्सव में उल्लास और उत्साह के साथ भाग लेते हैं और आनंद लेते हैं। इस तरह से आज हमने पुष्प उत्सव में दिल्ली के मेहरौली क्षेत्र में जो अक्टूबर मास में पुष्प उत्सव होता है उसका हमने वर्णन देखा और सीखा। सुंदर से ये पुष्प उत्सव जो तीन दिन का होता है और उसके साथ साथ इसका जो आकर्षण है वो है फूलों से बना हुआ पंखा, जिसमें गुलाब का फूल, कनेर का फूल, गुड़हल का फूल, चमेली का फूल और गेंदे के फूल का प्रयोग होता है। और ये जो पंखा है वो योग माया मंदिर के अंदर बख्तियार काकी के समाधि स्थल को भी अर्पण करते हैं। यह उत्सव जो है पुष्प उत्सव वो उल्लास उत्साह के साथ लोग मनाते हैं और प्रचलित भी है। आशा है कि यह सुंदर सा जो पाठ है आपने अच्छी तरह से सीखा होगा और ये पुष्प उत्सव का आनंद भी लिया होगा। तो चलो अब साथ में हम इसके नीचे आए हुए स्वाध्याय के प्रश्न भी हम करें।
अभ्यास में प्रश्न नंबर एक, वचनानुसार रिक्त स्थानानि पूरयतः। वचन के अनुसार ये खाली स्थान भरने हैं। यहाँ पे जितने भी रिक्त स्थान हैं, जितने भी है शब्द, सभी सप्तमी विभक्ति के रूप है। सप्तमी विभक्ति एक वचन में मंदिरे यानी कि एक ही मात्रा, द्विवचन में मंदिर योहो योहो का रूप लगाया है, और बहुवचन में मंदिरेसु यानी कि सु का प्रयोग हुआ है। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में इस तरह से सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। मंदिरे, मंदिरयोः, मंदिरेषु, अस्वरे, अस्वरयोः, अस्वरेषु। अब यहाँ पे बीच में द्विवचन में है स्थलयो यानी कि उसका होगा स्थले, स्थलयोः, स्थलेषु। अब दिवसेषु बहुवचन है तो उसका एक वचन में होगा दिवसे और द्विवचन में होगा दिवसयोः। क्षेत्रे तो क्षेत्रे, क्षेत्रयोः, क्षेत्रेषु। व्यंजनयोः द्विवचन में दिया गया है तो एक वचन में होगा व्यंजने, व्यंजने, व्यंजनयोः, व्यंजनेषु। पुष्पेषु बहुवचन है सप्तमी विभक्ति का तो उसका एक वचन में होगा पुष्पे, पुष्पयोः। इस तरह से ये पूरा जो कोष्टक है वो सप्तमी विभक्ति के रूप के है, जिसे हमें एक वचन, द्विवचन, बहुवचन का अभ्यास करके फिर लिखना है। प्रश्न नंबर दो, कोष्टकेषु प्रदत्त शब्देषु समुचित पदं चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयतः। शब्द जो कोष्टक में दिए गए हैं उसमें से उचित शब्द का प्रयोग करके खाली जगह भरनी है। यहाँ पे भी सप्तमी विभक्ति के रूप का ही प्रयोग करना है। यहाँ पे सबसे पहले खाली जगह बहवः उत्सवाः भवन्ति। अब यहाँ पे भारतम भारते, भारत में बहुत से उत्सव होते हैं। भारत में यानी कि में का प्रयोग हुआ, यानी कि भारते एक वचन, क्योंकि भारत एक ही है, यानी कि एक वचन में आएगा भारते, तो खाली जगह में आएगा भारते। उसके बाद मीनाहा वसंती यानी कि रहते हैं, तो सरोवरे के सरोवरात, तो उत्तर आएगा सप्तमी विभक्ति एक वचन सरोवर का सरोवरे।
फिर तीसरा खाली जगह, जनाः खाली जगह पुष्पाणि अर्पयन्ति मंदिरेण। देखो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है मंदिरेण, ण का प्रयोग जब होता है, एन का प्रयोग वो तृतीय विभक्ति में होता है। हमें यहाँ पे सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करना है, इसीलिए जनाः मंदिरे पुष्पाणि अर्पयन्ति, दूसरा जो ऑप्शन है मंदिरे, वो उसका आंसर रहेगा। चौथी जो खाली जगह है खगाहा निवसंती, खगाहा यानी कि पक्षिया, यहाँ पे बहुवचन में है खगाहा, तो उसका बहुवचन में सप्तमी विभक्ति में सु का प्रयोग होता है, इसलिए यहाँ पे आएगा नीडेसु। उसके बाद वाली खाली जगह छात्राः खाली जगह प्रयोगम कुर्वन्ति। अब यहाँ पे शालायाम और प्रयोगशालायाः, यहाँ का प्रयोग हमने देखा है पंचमी और छठी विभक्ति में होता है, और इसीलिए यहाँ पे प्रयोगशालायाम यह ऑप्शन लगेगा। उसके लास्ट वाला खाली जगह पुष्पाणि विकसन्ति, उद्याने पुष्पाणि विकसन्ति, बागों में फूल खिल रहे हैं। उसके बाद नंबर तीन, अधोलिखितानि पदानि आधृत्य सार्थकानि वाक्यानि रचयत। यहाँ पे जो तीन कोष्टक में अलग अलग नाम दिए गए हैं उसको जोड़कर एक वाक्य बनाना है। जैसे कि पहला है वानराः, और दूसरे कोष्टक में देखेंगे तो यहाँ पे वन्येषु वृक्षेषु जले है आकाशे उद्याने। तो वानर यानी कि बंदर पेड़ों पर खेलते रहते हैं या फिर कूदते रहते हैं, इसीलिए यहाँ पे वाक्य बनेगा वानराः वृक्षेषु क्रीडन्ति। इस तरह जो यहाँ पे जो सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है उसी तरह से सिंहाः, मयूराः, मत्स्याः, खगाः का शब्द का प्रयोग दोनों कोष्टक में से करना है और वाक्य बनाने हैं। उसके बाद वाला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखतः। प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। पहला है जनाः पुष्प व्यंजनानि कुत्र अर्पयन्ति। लोग पुष्पों से बना हुआ जो व्यंजन है, पंखा है, वो कहाँ पे अर्पण करते हैं? तो उसका आंसर आएगा जनाः पुष्प योगमाया मन्दिरे बख्तियार काकी इति यस्य समाधिस्थले अर्पयन्ति। नंबर दो, पुष्प उत्सव आयोजनं कदा भवति? कदा यानी कि कब? पुष्प उत्सव का आयोजन कब होता है? तो पुष्प उत्सव आयोजनम अक्टूबर मासे भवति। नंबर तीन, अस्माकं भारत देशः कीदृशः अस्ति? हमारा भारत देश कैसा है? अस्माकं भारत देशः उत्सव प्रियः अस्ति। हमारा भारत देश उत्सव प्रिय है। उसके बाद वाला नंबर चार, पुष्प उत्सवः केन नाम्ना प्रसिद्धः अस्ति? पुष्प उत्सव किस नाम से प्रसिद्ध है? पुष्प उत्सवः फूल वालों की सैर नाम्ना प्रसिद्धः अस्ति। नंबर पाँच, मेहरौली क्षेत्रे कस्याः मन्दिरं कस्य समाधिस्थलश्च अस्ति? मेहरौली क्षेत्र में कौन से मंदिर में किसकी समाधि स्थल है? मेहरौली क्षेत्रे योगमाया मंदिरे बख्तियार काकी इति यस्य समाधिस्थलः अस्ति। प्रश्न नंबर पाँच, कोष्टकेषु दत्तेषु शब्देषु उचितां विभक्तिं प्रयुज्य वाक्यानि पूरयत। कोष्टक में दिए गए शब्द का उचित प्रयोग करके हमें शब्द फिर से लिखने हैं। जैसे कि सरोवरे मीनाः सन्ति, यानी कि सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करना है। इसी तरह से पहला है खाली जगह कच्छपाः भ्रमन्ति। कच्छपाः यानी कि कछुए। तड़ाग, तड़ाग यानी कि तालाब, तालाब में तो तड़ागे कच्छपाः भ्रमन्ति। नंबर दो, सैनिकाः सन्ति, तो ऑप्शन में है शिविर, तो शिविरे सैनिकाः सन्ति। नंबर तीन, यानानि खाली जगह चलन्ति राजमार्गे, तो राजमार्ग का होगा राजमार्गे, यानानि राजमार्गे चलन्ति। नंबर चार, खाली जगह रत्नानि सन्ति धरा, धरा स्त्रीलिंग शब्द है। हमने यहाँ पे जितने भी पहले शब्द देखे वो पुल्लिंग शब्द थे, यानी उसमें एक ही मात्रा लगी, लेकिन धरा स्त्रीलिंग होने की वजह से यहाँ पे सप्तमी एक वचन में धरा याम, यानी कि धरा के साथ याम शब्द का प्रयोग करना है। धरायाम रत्नानि सन्ति। बालाः क्रीडन्ति, बालाः क्रीडाक्षेत्रे क्रीडन्ति। इस तरह से यहाँ पे सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करके हमें शब्द फिर से लिखने हैं।
प्रश्न छ, मंजूषातः पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। जो कोष्टक में दिए गए हैं वो शब्द का प्रयोग करके खाली जगह भरनी है। पहला, वयम पठामः, पढ़ने जाते हैं कहाँ पे? विद्यालय। तो वयम विद्यालये पठामः। जनाः भ्रमन्ति, घूमने जाना, यानी कि बाग में हम सब घूमने जाते हैं, तो जनाः उद्यानेषु भ्रमन्ति। खाली जगह नौकाः सन्ति, नौका नदी में होती है, तो यहाँ पे गंगा नदी की बात है। गंगायाम, यहाँ पे गंगा स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए यहाँ पे याम का प्रयोग हुआ है एक वचन में। गंगायाम नौकाः सन्ति। भ्रमरा भ्रमराः गुंजन्ति, तो भ्रमर है जो भंवरे होते हैं वो फूलों के अंदर गुंजन करते हैं, यानी कि पुष्पेषु भ्रमराः गुंजन्ति। खाली जगह फलानि पक्वानि सन्ति, वृक्षयोः फलानि पक्वानि सन्ति, पेड़ों में फल पक गए हैं। इस तरह से यहाँ पे भी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करके यहाँ पे सोच समझकर शब्द का प्रयोग करके खाली जगह भरनी है। आशा है कि ये सुंदर सा पाठ पुष्प उत्सव आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा और आपको ये पसंद भी आया होगा। साथ साथ में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किस तरह से होता है वो हमने अभ्यास में दिए गए प्रश्न के द्वारा हमने अच्छी तरह से सीखा है, तो तो वो भी आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो नोटबुक के अंदर सभी प्रश्न लिखने हैं, शब्दार्थ भी लिखने हैं और पाठ का अनुवाद भी आपको लिखना है। जय श्री स्वामीनारायण।